इन दिनों स्टार प्लस पर सबसे जादा पसंद किया जा रहा शो इमली तो आप सभी देख रहे होंगे जिसमें एक मामुली से इंसान दिखने वाले अभिनीता फेहमार खान आरियन सिंग की खूबसूरत भूमिका में नजर आ रहे हैं जो इमली का फुल सपोर्ट करने के दर्शकों से खूब प्यार पा रहे हैं इसलिए तो इने शो में अच्छा काम करने के लिए इनकी मूमांगी रकम दी जा रही है जिससे आज ये लाखों करोडों दौलत के मालिक बन गए हैं लेकिन दोस्तों क्या आपने कभी ये सोचा है कि एक मामुली से इंसान दिखने वाले फेहमान खान के पास काफी प्रॉपर्टी है और ये काफी आलिशान जिन्दगी जी रहे हैं तो इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको इनके आलिशान घर प्रॉपर्टी और लाइफस्टाइल के बारे में बताएंगे मगर उससे पहले आप हमारी इस खूबसू अगर बात करें इनके एक्टिंग करियर की तो इन्होंने अपने एक्टिंग करियर की शुरुवात एक मॉडल के रूप में की थी जो अपने पहले डेब्यू सीरियल ये वादा रहा के साथ टीवी पर पहली बार नज़र आये थे जिसमें इन्होंने छोटा सा कैमियो रोल जिसके बाद इन्हें मेरे डैड की दुलहन, क्या कसूर है अमला का और इश्क में मरजावा जैसे धारवाहिकों में छोटा मोटा रोल प्ले करने का मौका मिला लेकिन इन्हें अपनी असली पहचान अपने शो इमली से मिली क्यूंकि ये मन लगा कर इस शो में आरियन सिंग अपनी महनत और दम पर 25 करोड रुपे कमाये हैं जो अपने हर एक शो में पर डे एपिसोड काम करने का 10,000 रुपे चार्ज करते हैं और उन्हीं पैसों की बदौलत ये आज इनके पास 15 करोड की संपत्ती और प्रॉपर्टी हो गई है जिसमें से इन्होंने 5 करोड का अपन एक आलिशान घर बनवाया है जो कि मुंबई के जुहू इलाके में स्थित है जिसकी हर एक डेकोरेशन काफी परफेक्ट तरीके से की गई है और तो और इनके पूरे घर को बहुत ही एक्सपेंसिव तरीके से बनाया गया है जिसमें बड़े बड़े जूमर और सोफा सिट लगे हैं जिनका इंटीरे डिजाइन तो वाकरी देखने लाइक है पर अगर बात की जाए इनकी आलिशान जिंदगी के बारे में तो हम आपको बता दें कि जहां इन्होंने अपने आलिशान घर पर लाखों करोडों रुपे खर्च किये हैं वहीं ये अपनी लाइफस्टा क्यारी करते हैं इतना ही नहीं अपने कपडों की शान को बढ़ाने के लिए उनके साथ महंगी महंगी वाच कभी शौक रखते हैं जो अक्सर एक्सपेंसिव वाच हाथ में पहने हुए नजर आते हैं इसी के साथ इन्हें गौगल्स और पोफ्यूम कभी खूब शौक है जो महंगे महंगे पोफ्यूम डेली यूज करते हैं अपने आलिशान घर की शान बढ़ाने के लिए इन्होंने बुलिट बाइक और मर्सडीज बेंस जैसी गाडियां अपने घर के आगे खड़ी की हैं जिनकी कीमत 5-10 लाग तक की होगी लेकिन अगर बात करें इनकी परसनल ल स्क्राइब स्टाइल के बारे में आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें